हेलो my dear friends, एक सवाल है। आपको दो ऑप्शन दिया जाता है। ऑप्शन ए, आपको एक बार में 20 करोड़ रुपये दिया जाता है और ऑप्शन बी, आपको एक रुपया दिया जाता है और ये बोला जाता है कि ये एक रुपया तीस दिनों तक हर दिन के लिए डबल होता रहेगा। तो आप कौन सा ऑप्शन चूज़ करोगे? एक सेकंड के लिए पॉज करो और जवाब दो। मुझे लगता है कि मैक्सिमम लोग ऑप्शन ए चूज़ करेंगे, बीस करोड़ रुपये। पर क्या आपको पता है कि ये एक रुपया जो हर दिन तीस दिन के लिए डबल होता रहेगा, ये तीस दिनों बाद कितना बन जाएगा? ये तीस दिनों बाद तिरपन करोड़ अड़सठ लाख सत्तर हज़ार नौ सौ बारह रुपये बन जाएंगे अप्रॉक्सीमेटली। अगर मैं गलत हूँ तो आप कैलकुलेटर पे चेक कर सकते हो। तो ऐसा कैसे हो गया? मतलब एक रुपया हर दिन डबल होकर के तीस दिनों तक तिरपन करोड़ रुपया कैसे बन गए? अमेजिंग, राइट? वेल, ये पावर है कंपाउंड इफेक्ट का और ये पावर है कंसिस्टेंसी का। You know, मैं एक किताबी कीड़ा हूँ और मुझे किताबें पढ़ने का बहुत शौक़ है और मैं मैक्सिमम टाइम किताबें पढ़ता रहता हूँ। और मैंने जितने भी किताबें पढ़ी है, जितने भी वीडियोस देखे हैं, जितने भी पॉडकास्ट देखे हैं, जितने मतलब बेसिकली जितनी भी नॉलेज इकट्ठा की है, उस नॉलेज के बेसिस पे मैं ये कह सकता हूँ कि अगर एक इंसान को अपनी लाइफ में जादू देखना है, फिर चाहे वो अपने करियर में हो, अपने रिलेशनशिप में हो या फिर किसी भी चीज़ में हो, तो वो उस चीज़ में कंसिस्टेंसी को फॉलो करना शुरू कर दे। कंसिस्टेंसी से जादू होता है। कंसिस्टेंसी इस दुनिया का one of the most powerful forces में से एक है। You know, consistency कितनी पावरफुल है ये इस बात से पता चलती है कि जब एक पहाड़ पे, एक पत्थर पे कंटिन्यूसली हर दम कंसिस्टेंसी के साथ पानी गिरता है तो वो पानी उस पहाड़ को, उस पत्थर को चीर करके रख देता है और उससे रास्ता बना देता है। कंसिस्टेंसी कितनी पावरफुल है ये आप इस एग्जाम्पल से समझ सकते हो कि आप एक पत्थर के ऊपर चौबीसों घंटा एक एक बूंद पानी गिराओ और इसको लगभग दो साल के लिए, तीन साल के लिए गिराओ। मैं हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ कह सकता हूँ कि वो एक बूंद पानी जब कंसिस्टेंसी के साथ हर दम पत्थर पे गिरेगा तो वो उस पत्थर को भी चीर के रख देगा। और वहीं आप पाँच दिन बाद, दस दिन बाद एक एक बाल्टी पानी लाकर गिरा दो, उस पत्थर पे कुछ नहीं होने वाला है। ये पावर है कंसिस्टेंसी का। कंसिस्टेंसी कितनी पावरफुल है कि एक रस्सी जब कुएं पे उस रस्सी से पानी उठाया जाता है तो वो उस कमज़ोर रस्सी से कुएं के पत्थरों पे दाग पड़ जाते हैं, रस्सी के दाग पड़ जाते हैं। अभी सोच सकते हो कंसिस्टेंसी कितनी पावरफुल चीज़ है। पर सवाल ये आता है कि एक बंदा कंसिस्टेंट कैसे बने, कंसिस्टेंसी को कैसे इम्प्लीमेंट करे अपनी लाइफ में और कंसिस्टेंसी को कैसे फॉलो करे। मेरा ये मानना है कि दुनिया में हर एक इंसान कंसिस्टेंट होता है और वो कंसिस्टेंसी को फॉलो करता है। कैसे? हर इंसान अपने बिहेवियर्स को, अपनी हैबिट्स को हरदम कंसिस्टेंसी के साथ फॉलो करता है। किसी को बताने की ज़रूरत नहीं पड़ती। इंसान आदतों का प्राणी है और वो अपनी आदतों को फॉलो करता है। और जब एक बार आपको किसी के, किसी एक चीज़ के प्रति आदत लग गई तो आप उसके प्रति कंसिस्टेंट हो जाओगे। क्योंकि आदतों का मतलब ही यही होता है कि आप एक एक्शन को ज़िंदगी भर के लिए करने लग जाते हो। तो जब सारे इंसान कंसिस्टेंसी को फॉलो करते हैं तो एक सक्सेसफुल इंसान में और एक अनसक्सेसफुल इंसान में क्या फ़र्क है? एक सक्सेसफुल इंसान और एक अनसक्सेसफुल इंसान में फ़र्क ये है कि एक सक्सेसफुल इंसान अच्छी एक्टिविटीज़ को, अब अच्छी कामों को अपनी आदतों में शुमार कर लेता है और जब एक बार आपको किसी भी चीज़ की आदत लग जाती है तो फिर वो अपने आप कंसिस्टेंट बन जाती है, आप उसको अपने आप कंसिस्टेंटली फॉलो करने लगते हो। और एक अनसक्सेसफुल इंसान फालतू कामों को, बेकार की बातों को आदतों में शुमार कर लेता है, जिसकी वजह से वो कंसिस्टेंसी को एक गलत डायरेक्शन में फॉलो करता है। जब कंसिस्टेंसी को एक लंबे समय तक कंटिन्यूसली फॉलो किया जाता है, तब कंपाउंड इफ़ेक्ट अपना एक्शन दिखाता है। और कंपाउंड इफ़ेक्ट के बारे में the great scientist Albert Einstein कहते हैं कि compound effect is the eighth wonder of the world. मतलब कंपाउंड इफ़ेक्ट दुनिया का आठवां अजूबा है। जब कोई बंदा किसी एक एक्टिविटी को, किसी एक टास्क को, किसी एक काम को एक लंबे समय तक के लिए करता है, तब कंपाउंड इफ़ेक्ट एक्शन में आता है और वो बंदा फेमस हो जाता है, सक्सेसफुल बन जाता है। और उसको लोग कहते हैं कि देखो वो आदमी तो ओवरनाइट सक्सेसफुल बन गया, जबकि ओवरनाइट सक्सेसफुल और ओवरनाइट सक्सेस जैसा कोई चीज़ ही नहीं होती। वो बंदा कंटिन्यूसली उस टास्क को पिछले दो साल से, तीन साल से, पाँच साल से कर रहा था और तब जा कर के उसे सक्सेस मिली। लेकिन ये चीज़ लोगों को पाँच साल बाद पता लगती है और अचानक पता लगती है, इसलिए उनको लगता है कि ओवरनाइट सक्सेस मिल गई है, जबकि ओवरनाइट सक्सेस इज़ नथिंग, कुछ नहीं होता है। तो कंसिस्टेंट दुनिया के सारे इंसान हैं और सारे इंसान हमेशा अपनी आदतों के अनुसार चलते हैं। तो क्यों ना अपने अंदर कुछ ऐसी आदतों को इम्प्लीमेंट किया जाए, कुछ ऐसी चीज़ों को इम्प्लीमेंट किया जाए जिसका फ़ायदा हमें आगे चल कर के मिले, लॉन्ग टर्म इफ़ेक्ट में मिले। क्योंकि आप लाइफ में कुछ भी करो, आप कंसिस्टेंट रहते हो अपने बिहेवियर्स के प्रति, अपनी आदतों के प्रति, और वो बिहेवियर्स, वो आदतें आपको लाइफ में आगे चल करके आपके कर्मों का फल देती है, आपके बिहेवियर्स का, आपकी आदतों का फल देती है। तो हम लोग अगर गलती से भी कुछ ऐसा करते हैं तो इसका खामियाजा, इसका परिणाम हम लोगों को बाद में भुगतना पड़ता है। तो वेल देन, ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट्स में ज़रूर बताएं, अपना इंपॉर्टेंट फीडबैक ज़रूर दें ताकि मैं इम्प्रूव कर सकूं। मैं जानता हूं कि कंसिस्टेंसी एक बहुत ही ज़बरदस्त टॉपिक है और मैं इस टॉपिक पे आप लोगों से इतने अच्छे से नहीं बोल पाया और अपने मैसेज को इतने अच्छे से आप लोगों तक नहीं पहुंचा पाया, पर मैं अगर ऐसी ही कंसिस्टेंसी के साथ यूट्यूब वीडियोस बनाता रहूँ तो मैं बिलीव करता हूँ कि मैं एक दिन ज़रूर अच्छा बन जाऊँगा। Well then, this is FARHAN SHAMIMI, thank you so much.